अब पॉइंट पे आएं जो टॉपिक है वो दो पांट में डिवाइड़ है एक आ गया आँखों की प्रॉब्लम्स और दूसरा आ गया आपका जॉंडेस का प्रॉब्लम्स जिसको बोलते हैं पी लिया रैट इन दोनों चीजों को कभी भी आपने हलके में नहीं लेना लाइट में नहीं लेना है इनसान बहुत चकित हो जाता है कि आँखों की प्रॉब्लम्स है पूरी बॉड़ी के अंदर ये ये प्रॉब्लम्स होती है बिल्कल होती है पी लिया किस तरह से एफेक्ट करता है और क्या क्या है उसकी जड क्या है उसका कारण क्या है उसका निवारन क्या है है वो सब अप्रली पहला प्राइज प्रॉब्लम का जो लोगों की जनरलाइजेशन है जिसको बोलते हैं धारणा परज्यूम करके चलना गया से मैं हमिशा आपको बोलता हूं कि माइंड नहीं करना लेकिन लकीर के पकीर नहीं बनना आपके पास जिस फिल्ड के अंदर आप हैं यह एक बात आप लिखके रख लो यह ग्यान का फिल्ड है चितना जादा आपको पता होगा उतना जादा आपकी प्रॉग्रेस पॉसीबल है ग्यान होना चाहिए इधर वैसे ही कोई here से का बात नई हिए सुना सुनाया, कोई presume कर लिया, कोई assume कर लिया, कोई किसी ने बोला था, किसी ने कहा था, शायद ऐसा लिखा होता है, शायद वैसा होता होगा. ये नहीं, ये मित है, ये गलत है, हमारे पास concrete knowledge होना चाहिए, concrete, पुरा stick knowledge, कि ये चीज ऐसे है, तो इस चीज का ये problem है, ये problem ऐसे होता है, इस problem की वज़ा ये होती है, इसके ये election होते हैं, ये इसके कारण होते हैं, ये इसकी categories होती है, ये इसका निवारन, ये है beauty, आपका FH विल्कुल, concrete, defined, clarity के साथ, आँखों के अंदर हर इंसान को पता है, कि आँखें जो है, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सम्वेदंशील होती है, थोड़ा सा भी आँख के अंदर, एक negligible ले लीजे, कि माली जी हमने needle ले लिया, needle, मीन सूई, जिसे कपड़ा सिलते हैं, उ उसका जो pin point है आगे, उससे भी ratio कम के अंदर, अगर थोड़ा सा भी जर्रा हो, थोड़ी इसी भी problem आँख में हो गई, आपको तुरंत पूरी body जो reflect, पटा-पट से पता चल जाता है, कि आँख बंद हो गया, आँखें उपर हात रख लिया, या आँख को ऐसे बंद कर लिय हमने इसको आँख को बार-बार बंद करके खोलना शुरू कर दिया, आँख के अंदर लाली आ गई, आँख के अंदर सूजन आ गई, आँख का रंग चेंज हो गया, आँख के अंदर की arteries का रंग चेंज होने लग गया, बहुत सी problems within the twinkling of an eye, आँख के जपकते ही आँख वो लक्षन दे दे, इतनी सौफ्ट है आँख, अगर माल लीजिए, आप driving के अंदर हैं या आप चल रहे हैं, आप वही रुक जाएंगे, कभी भी देखेंगे, आँख के अंदर, negligible ना मत्रा के अंदर भी problem आया, आपका गाड़ी जो क्योंकि आपका ध्यान कहां चला गया, यहां पर चला गया, आपको पता ही नहीं है, आप रोड़ पर हैं, कहीं पर हैं, आप बहुत जल्दी से गाड़ी कहीं cut कर देंगे, उसको turn कर देंगे या गाड़ी को रोक देंगे, reason आपकी आँख के अंदर problem आप आँखों के अंद गया, उसने बोल दिया जी आँखों की दिक्त है, बट आँखों की कौन सी दिक्त है, एन नमरस, पूरा variables के अंदर पुरी दिक्त है, इतनी classifications है, diversification कितनी है, कि आँखों के अंदर गैक्टिक बोलते है जी आँखें आगई, कभी भी बोलेंगे जनरल भाचा में कि इनकी आ हो गया द्रिष्टी का प्रब्लम हो गया मोतिया बिंद हो गया काला मोतिया आ गया सफेद मोतिया आ गया रेटिना अलग होने का प्रब्लम आ गया गोहेरी का प्रब्लम आ गया आंखों में पिंपल्स होने का प्रब्लम आ गया कलर ब्लाइंडनेस का प्रब्लम आ गया कंप्य आंखों के सूजने की problem आगई आंखों के अंदर swelling की problem आगई आखों के अकार छोटे होने की problem अन नंबर उफप्रप्लेम्स देखने को क्या है कि जी आंखों की देखर पूरी वर्ड में इसकी माननेता है अब यहां पर आपके लिए सबसे जो एस्टॉनिशिंग जानकारी आती है सबसे जुसको बुलते हैं गहरी जानकारी आँखों कोई भी सिंड्रोम आया वो क्लासीफाई होके बढ़ता जाता है कि मान लीजिए पहले तो आँखे दुखने लग रही कि सिंपल उसको हम जल्दी सोगनेवारन कर लेंगे पिंक आईस का प्रोब्लम आ गया अगर उसको आई साइट का प्रोब्लम है color blindness का problem है उसको eye vision eye sight का problem है वो करते करते उसकी stage बहुत बढ़ती जाते हैं और इसको कभी भी please don't take it lightly हलके में नहीं लेना है क्यूंकि आँखों का सीधा सीधा connection कहा है brain के साथ कि जो आखों कि अर्ट्रीज है यह तो external partner आखें दिख रही हैं और उसके पांच दिख रहे हैं हमको उसके सिधे तिक रहे हैं। इसको काम करने का तरीका दिख रहा है जो नहीं दिख रहा वह कहा है दिमाघ के अंदर उसका connectivity कहा है with brain सबसे important जो बात है सबसे एहम बात कि आँखों का जो भी field होगा आँखों की जो भी दिक्राइब होगी आँखों का कोई भी syndrome है आँखों की कोई भी problem है उसको इसी लिए serious लेना है ताके उसका connection कहा है दिमाग के साथ सबसे बड़ा importance का preference क्या है उसी कोशिकाओं से ये arteries develop होती है जिससे brain की नसें develop सेम कोशिकाओं से आप सोचिए कि जैसे इंसान में बोलते हैं न जी दो चीज सबसे important आगए पूरा का पूरा body जो है वो तो important है ही हर organ important है हर part important है पूरा body important है लेकिन heart और brain सबसे important माना जाता है कि इसके अंदर में direction नहीं होनी है अब यहां पर बात किसकी आ गई free aspect के बारे आपका heart आपका brain और आपका eyes भी उतना ही important है कहते हैं ना एक कहावत है पूरातन शास्त्रों के अंदर कि अगर आपके दांट चलेगे तो आपका स्वाद चला गया और आपकी अगर आँखें चलीगी तो आपका जहान चला गया मतलब आप देखेंगे क्या अगर आँखें खराब होगी तो सब बेकार है सब अंधेरा है सब आपका जो है bullshit है बेकार हो गया इसको light क्यों नहीं लेना हमने हलके में क्योंकि इसका सबंद किसके साथ है हमारे brain की नस्वों के साथ और जैसे ये धीरे धीरे ड्वेल्प होना शुरू करती है अगर कोई तंत्रकाएं इसके अंदर problem करती है वो problem आपको reflect हो जाती है उन categories के अंदर जिन categories का मैंने आपको जिकर गया अब यहीं तक सीमत नहीं है अगर आखों का problem rectify नहीं किया और वो बढ़ गया step by step आगे चला गया कोई एक दो stage आगे चला गया वो आपके brain की connectivity को affect करने लग गया arteries को affect करने लग गया कोशिकाओं को affect करने लग गया तब उस इंसान के साथ उससे भी बड़ी problem क्या होनी है उस व्यक्ति को alzheimer का problem neurological disorders psychological problems सीजोफ्रेनिक syndrome उस व्यक्ति को stress उसको tension उस व्यक्ति के लिए depression insomnia उसको नीद की problem उस व्यक्ति के headache सर में दर्द एक अजीब सा होता रहेगा वो चाहे इस पार्ट में हो चाहे इस पार्ट में हो चाहे आदे पार्ट में हो भैल के चाहे पर सर में चलगे उसके साथ साथ उस व्यक्ति को neurological disorders जिसका सबंद mental level से problem शुरू कहां से हुई थी ध्यान से इसको संजीएगा आखों से उसको control नहीं किया गया वह बढ़के कहां चली गी आपके सीजो फ्रेनिक सेंड्रों स्यजो फ्रेनिक सेंड्रों psychological उन्रों नavezॉड लोजी कल डिसॉडर के अंदर konsultation फीशी हजारों रुपए बें है ऐनोपेक फिल्द के अंदर अगर किसी से पूछने चले जाएंगे तो अगर आपने किसी महारत के व्यक्ति को इतना पूछना है कि सर-neurological disorder क्या होता है आइस का syndrome क्या होता है eyesight का syndrome क्या है what is schizophrenic syndrome what is mental disorder उसकी फीसी हजारों में है खाली बताने की वो भी ऐसे treatment नहीं मिलेगा आपको जैसे FHP में मिलता है वहाँ पहले appointment लेना है हजारों रुपे की फीस देनी है पर्थी कटवानी है फिर वहाँ बैठकर सेंगडे लोगों के अंदर इंतजार करना है फिर बहुत गंटों के बाद आपकी टरनाती है फिर वो आपको बुलाते हैं आपसे दो-पांच मिनट बात करते हैं इतना क्लैरिटी वहाँ नहीं आएगा यह मैं अपने लिए नहीं बोल रहा हूँ मैं कमपनी की और से आपके लिए कह रहा हूँ आप इन चीजों को लाइट में मत लीजिए इस ग्यान को इस नौलेज को इसको लिख लीजिए यह फिल्ड में आपके काम आएगी अगर आपसे कोई प्रॉस्पेक्ट आ गया आप जान से एक चीज़ को आप समझिएगा आज कि मैं इस पर स्ट्रेस क्यों दे रहा हूँ आपने फिल्ड में बहुत मेहनत किया सब लोग बुरे एक्स्पिरियंस हैं एजूकेटड हैं इंटलीजेंट हैं नॉलेज हैं सब है और आपके पास कोई बहुत मार्वलेस प्रोस्पेक्ट आने लग जए जिन्होंने आपके काम को भी असमान तक ले जाना है लेकिन गौड फॉर्बेट भगवान ना करे आप उनको सेटिस्पेट नहीं कर पाए तो वो व्यक्ति आपके साथ कैसे आए आपको पता होना चाहिए अगर उसने पूछ लिया लूजिकल डिसरॉडर क्या है मेंटल डिसरॉडर क्या है वट इस बार्ड सैकलाजी कल प्रॉब्लम वट इसकोल्ड सीजोफ्रेनिक सेंड्रॉम रेटिना अलग होने का प्रोबलम क्या है कि क्लर ब्लाइंडनेस क्या है सब्सक्राइब कैसे आता है अगर उस नॉलेज में हम लोग चूक गए तो मेरी बात को समझें फॉलो करिए मेरी बात को जो मैं कहना चाह रहा हूं असलों है कि हमको क्रीट जो है वो पता है ये उसके बाद आप एक और चीज देखेंगे कि लोगों के अंदर एक लास्ट बटन और दा लीस्ट को कि इसके बाद एक और अपका पड़ा है पिलिया के बारे में इसको बोलते हैं बलीफ रोश पाजम है तो बोलते हैं आख फड़कने में आगया नहीं कोई वहम नहीं होता इसका इसका कोई जिंदगी किसमत लेंदेन अस्टरॉलोजी कोई लिंक नहीं है काम के साथ रख्य के साथ ये होता क्यों है कि आपकी आँखों के अंदर से मान लीजिए वो आटरी आपका कहीं नीद नहीं पूरा हुआ जो आपका स्लीपिंग सिंड्रोम का आटरीज है वहाँ पर कहीं स्ट्रेस आ गया अंदर में कहीं पर खिचाओ आ गया कहीं पर वहाँ पर अकड़न आ गया और वो चीज जैसे ही एक लेवल के बाहर हो जाती है तो वो रफ्लेक्ट कहां करती है आंखों के उपर आंख आपका पड़कना शुरूब करते हैं और उसका डिवरोबिल्टी कितना होता है कुछ सेटेंड से लेके एक दो मिनट या कुछ दिन कई लोगों की कई महीने तक आंख पड़कती रहती है तेर इस नथिंग तुम वरी बाउट उसके अंदर कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होती है अब हम लोग आ गए क्योंकि टाइम का लिहाज करते हुए कि आईज के जितने अस्पेक्ट हमने डिस्कस किये अब इसके अंदर निवारन निवारन भी फच्पी का प्रॉडक्ट आ गया सबसे पहले आपने क्या रेकमेंड करना होता है फच्पी का बहुत ही युनीक युन टाइम आपने उनको रेकमेंड करना है कि अपने केहरे को आँखों को दोले उसको प्रेस नहीं करना ज्यादा ऐसे ऐसे प्रेस नहीं करना है खली ऐसे पानी अपना मारे आँखों के अंदर और थोड़ी देर के लिए आँखों को ऐसे चेहरे को धीला छोड़े नीचे maximum number of problems maximum number of problems सिर्ध दुखने लग गया विजन क्लियर नहीं है आईसेट क्लियर नहीं है मोतिया उतर रहा है काला है सफेद है कप्प्यूटर विजन में problem है maximum number of problems के अंदर eye care drops ही बहुत है यह proven बात बता रहा हूँ कोई सुनी सुनाई बात मैं नहीं करता हूँ मैं logic authenticate practical बात करता हूँ जो knowledge मुझे है मैं वहीं बात करता हूँ right second आखों के लिए आपने उनको recommend करना होता है जहां पर mention भी होता है आखों skin बालों के लिए सबसे best php का आमला use तीस तीस हैमल दीजिए दिन में दो बार तीस तीस हैमल no issue आप उनको आमला capsule recommend कीजिए php का सुबह शाम best आखों की internal arteries का sprenthonize करने के लिए अगर बोले तो the best चीज किसी को बोल सकते हैं the best right और आपने के इनसान की जो आखों की arteries है और brain की जो arteries है उनके अंदर कहीं से भी known या unknown जिसको बोलते हैं deliberate और undeliberate कोई भी effect ना आए उसके लिए आपने उनको bliss देना है जितनी मैंने importance बनाई है उस importance जो मैंने बताई आप उसको मदे नज़र रखते हुए bliss सुबा शाम लेना ही चाहिए क्यों क्योंके जो body अंदर content मांग रही है body मांगेगी जी सिट्राफोलिया मरिंडा का content वो है Indian gin sing अश्रफ गंदा इसके अंदर है काली मिर्च इसके अंदर है इसके अंदर spirulina है the healthiest food इसके अंदर आपका काली मिर्च इसके healthy के extent maximum number of steps जो हम मांग रहे हैं वो किस में आ गए खाली एक bliss के अंदर और वो overall body अगर जीवन की हमें जरूरत समझ में आ गई अगर हमें आँखों की importance समझ आ गई अगर brain की importance समझ आ गई तो ये चीज तैय है कि हर घर के अंदर अब एक बात मान के चलिएगा कि अंबर जी ऐसे ही बोल देते हैं जी बिले स्खाओ अंबर जी ऐसे ही नहीं बोल देते हैं बिले स्खाओ उसके पिछे reason होता कि अगर आप चाहते हैं हर इंसान चाहता है God for the बगवान करें तो कोई बिमारी ना लगे अब जितने लोग जिन्दगी में हमारे साथ हैं जीवत हैं आखे तो सब्की है ब्रेन सबका है अगर प्राबलम है तब भी अगर प्राबलम नहीं है तब भी उसको ना होने देने के लिए हर आखों वाले शक्स को ये खा लेना चाहिए लॉजिक समझिया इतना इंपॉर्टेंट है बले साथ के लिए पूरा जीवन आखें होगी तो काम करेंगे अगर ब्रेन सही रहेगा तो काम करेंगे न माइडियर प्रेंट्स उसके लिए मैं बोल रहा हूँ राइट दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट अस्पेक्ट के अंदर आ गया कि लोगों को पी लिए का प्रॉब्लम होता है जॉन्डिस जॉन्डिस को अगर हम जनर्र कित्सी आवाचा में ले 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 आप वर्ल्ड हैल्थ और्गनाइजेशन के मद्यम से आजाओ आप इंडियन मेडिकल एस्टोसिएशन के मद्यम से आजाओ आप किसी एक्सपर्ट के मद्यम से आजाओ आप उनके किये हुए सर्वेज के अनलसिस के मद्यम से आजाओ आप चरक सहता के माद्यम से आजाओ आप रिग वेद के कंटेंट्स देख लो जहां पर लिखा हुआ है कौन सी जड़ी बुटी कौन सी बिमारी में कैसे काम करेगी क्यों काम करेगी कितना काम करेगी अगर ढूंड ले नॉलेज को अगर हम उन सारे नल्सिस को देख लिए उस चिकित्सिया भाषा में देख लिए मेडिकल साइंस में समझ ले आयरवेद हर्बन के समझ ले पुरातनिशास्तर में समझ लिए जो संस्कृत भाषा है संस्कृत लिपी के अंदर जोंडेस का पीलिया का असली नाम है कामला रोग पहले लोग यह नहीं बोलते थे किसको पीलिया हो गया इंगलिस नहीं आता था ऐसे नहीं बोलते थे किसी किसी को आता था इंगलिस के जोंडेस हो गया जोंडेस और शी इस अफेक्टेड विद जॉन्डेस अब बोलते दे कामला रोग का द्वाई दीजिए बूटी दीजिए जड़ी बूटी दीजिए पौडर दीजिए उसे इसका इलाज करिए पीने वाला इसको काड़ा दीजिए सिरुप दीजिए यह जितने आल्टरनेटिव है फैस इस जिसका असली कारण जो असली नाम है पूरी सर्च के बाद डैट इस वाइरस इसकी जड़ जो है वह वाइरस यह वह नॉलेज है जो पता नहीं किसी ने आपको दिया आपको आता है तो वैल और नहीं आता तो इसको एड़ कर ली दिये यह बहुत डिस्टिंक्ट नॉले जोड़ते हैं पीलिया का कारण क्या है वाट इस दा मेन रूट कॉस ऑफ जॉंड़ेस वह साइंस ने प्रूफ कर दिया मेडिकल साइंस ने प्रूफ कर दिया आयरवेद हर्बल ने प्रूफ कर दिया चरक सहता ने प्रूफ कर दिया वेद शास्तर ने प्रूफ कर दिया उस एपेटाइटस A हैपेटाइटस B हैपेटाइटस C हैपेटाइटस D E F G A से लेके G तक साथ कैटेगरीज हैपेटाइटस और साथ कैटेगरीज जब पीलिया को अफेक्ट करेगा तो कितने ही अलग-अलग पीलिया रोक का सबसे पहला लक्षण कि उस व्यत्ती का पूरा बोड़ी पूरा स्किन खास करके चेहरा और आखों का सफेद पाठ पूरा पीला घड़ा हो जागी पीला उसको हर तरफ पीला पीला दिखने लग जाएगा उसको बोलते हैं येलोईश साइट सिंड्रोम पीला स कोई भी चीज़ है उसको अजीब सी मद्दम सी पिली पिली दिखेगा दिमेंशनल रिफ्लेक्शन देखेगा उसको कोई चीज़ ऐसे करकर के उसकी आँखों की ओवर आ रही है ऐसे ऐसे पहला उस व्यक्ति का मल मूतर बहुत ही जादा गाणा पीला हो जाएगा येलोईश अब जब हैपिल टाइटिस ने एफेक्ट कर दिया जब उसके लिवर के उपर एफेक्ट आ गया उसके पूरे पेट के उपर एफेक्ट आ गया वो असली जड़ बन जाएगा पिलिया अब यहां पर समझने वाली बात क्या है कि पीलिया होने के बाद क्या हो रहा है पीलिया होने के बाद उसकी आखें पीली पुरी स्किन पीली पुरा चेहरा पीला उसका मल मुतर पीला उसका सिंड्रोम साइट का पुरा येलोईश अगर तो यह new born baby को होता है तीन category ज़्याद रखतिए लिए अगर तो new born baby को हो गया यह चोटे बच्छे को हो गया तो ढरने की बात नहीं easily controllable अर्ाम से control हो जाता sa adult को हो गया किसी बड़े लोगों को हो गया बड़ी लड़कियों को हो गया जैंस को हो गया, लेडीज को हो गया, या ओल्ड एज पीपल को हो गया, there is a big problem, वहाँ पर problem आएगा, अब वो करेगा क्या, बलीरी रूबेन नामिक, एक बाई प्रोड़क्त है, जो पेट के अंदर बढ़ना शुरू हो जाता, वो क्यों मढ़ता है, अब जॉंडेस की वज़ा क्या हुआ, हैपेटाइटस वाइरस, और इन दोनों का लिंक क्या हुआ, हैपेटाइटस वाइरस का लिंक क्या हुआ, बिली रूबिन नाम एक एक बाई प्रोड़क्ट होता है जो आपके अंदर ड्वेल्प हो गया जो व्यक्ति पीलिये से ग्रस्प है और आपके 120 दिन के पहले आर भी सी टूटने लग गए रैट ब्लड सेल्स विदिन दा एक स्टिपूलेकड पीरियड है 120 दिन का उसके पहले पहले वो सेल टूटने लग गए विली रूबिन जो उसका परसेंटेज है डिगरी है रेचो है वो पेट में लिवर में बढ़ने लग जाएगा बहुत स्पीड से बढ़ेगा बहुत ज्यादा मत्रा में बढ़ेगा एक उसका स्पीड तेज एक उसका मत्रा तेज वो क्या करेगा उस व्यक्ति की बॉड़ी को हैपेट टाइटस की चपेट में ले लेगा और आगया वह पेट के अंदर बढ़ कैसे रहा है लिवर के अंदर बढ़ कैसे रहा हूं सोचने वाली हमने चीज तो कोई खाई नहीं जिससे बिली रूबिन बढ़ जाए ये हुआ कैसे प्रकरती के अंदर जीवत इंसान के लिए तीन चीजें जो भगवान ने सिर्फ इंसान के लिए बनाई उसका हवा उसका पानी उसका भोजन हवा में से इसके जरम्स फैलते फैलते उस वेक् जिस पानी का वो सेवन करेगा अगर वो पानी शुद नहीं है अगर वो पानी मिनरल्स के साथ पुरा सही नहीं है अगर वो एलकेलाइंग वोटर नहीं है तो प्राब्लम जादा बढ़ेगी बिली रूबन जादा बढ़ेगा वो रेट बलर सेल्स को जादा तोड़ेगा 120 दिनके stipulated period के पहले तोड़ेगा और वो आपके लिवर के अंदर maximum infection पैदा कर मिलेगा अब जब infection पैदा हो गया आपके अंदर वो virus कैसे पहुँच गया आपके माध्यम से पानी के माध्यम से आपने जो भी खाया भोजन कोई भी खद्या-पदार वो जो अंदर गया किसी भी चीज से touch हो गया वो उसका जरंज अंदर जा रहा और यह सबसे पहले करेगा क्या सबसे पहले फीवर वाइरल और infections मैक्सिमम कर दे यह लिवर के अंदर से यह सबसे ज्यादा बॉड़ी को किस चपेट में लेगा उसका फीवर वाइरल इनफेक्शन्स लिवर इनफेक्शन्स लिवर को फैटी भी कर सकता है क्षेट करेगा problem करेगा требa problem करेगा उस व्यक्ती के सब्सक्राइबर क्षम को चुपट में ले- उसका भूक प्यास का problem क्रिएट हो गया अगर तो खानाहा है खायानी जारा खा रहा तो को टाजस्ट नहीं हो Ryan दीजेस्ट हो रहा तो दोबारा भूग नहीं लग रही प्रॉपर डीजेस्ट नहीं हो रहा अंदर टक्षुन लिखठा हो गया अब उसको साथ-साथ में कॉंस्टीपेशन का प्रब्लम हो गया अम्मलमुत्र का त्याग भी नहीं हो रहा प्रॉपर गंदगी है पेटाइटस वायरिक से साथ साथ अंदर गंदगी ही गंदगी बढ़ती जा रही है टॉक्षिन ये टॉक्षिन उस व्यक्ति का हाल सोचिए क्या होगा अब ये दिक्त उस इंसान के साथ सबसे जादा बढ़ती जा रही है मैक्सिमम वो क्या करेगा मैक्सिमम वो उसके स्ट्रेस को क्रियेट करेगा उसके लिए उसके लिए लिवर पेट जॉइंट प्रॉबलम डजेस्टिव सिस्टम आर्टरी प्रॉबलम ब्लड वेंज में प्रॉबलम ब्लड में इंफेक्शन लिवर में इंफेक्शन डजेस्टिव सिस्टम में यह सभी प्राब्लम्स के साथ साथ उस व्यक्ति के अंदर बहुत जदा वीक नहीं साने देखें क्योंकि उसकी बॉड़ी देखिए ना कौन-कौन सी चीज को जो जेल रही है उसकी बॉड़ी तो प्राब्लम्स क्यों नहीं है अब रीजन क्या था कि आपने पहले ही अपने स्क्राइब रखना था अपने लिवर का ख्यार रखना था आपने उम्तंत्रिकाओं को कंट्रोल में रखना था जिसके साथ उसकी बॉड़ी को प्राब्लम हो ने अब अगर हम हल्की बात करें क्योंकि जितना अभी टाइम बच मेरे ख्याल से च्छे साथ आठ मिनट है अल्मोस्ट टॉपिक जो है वो कवर हो गया है अब आपने करना क्या है कि हैपेटाइटस के साथ साथ मान लीजिए हम बात कंसेप्ट के उपर आगा है कि अगर पीलिया का प्रॉब्लम है उसके निवारण के लिए या उसका रोग थाम हो जाए ताके वो ना हो उसके लिए क्या करेंगे मैं कुछ प्रोड़क्ट ऐसा है जो स्टीक आपको बता रहा हूं कुछ सपोर्टेव प्रोड़क्ट बताऊंगा आप नेगलीजेंस मत करिएगा कभी भी क्योंकि इस चीज का क्यमूलेटिव अफेक्ट देख लीजिएगा कि अगर हमने एक पीडिया के उपर घौर नहीं किया तो कितनी प्रॉब्लम्स है तो जी डिटेल में बोल चुका है अगर वो फ्लॉरिश हो गई तो आप सोचिए कितना क्रिटिकल केस हो जाता है सबसे पहले आपने क्या करना है उस व्यक्टी के लिए सेल प्लस जूस फच्पी कंपनी का 30-30 ml उसको दो बार कमेंड करिएगा ताके उसके सेल्स के अंदर कोई प्रॉब्लम ना आए सेल लेड कैप्सूल साथ में एड़ कर सकते हैं मौर्निंग में इवनिंग में दूसरा उस व्यक्ती के लिए वीट ग्रास जूस देना है आपने हमोग लोबिन का प्रॉब्लम ब्लड इंट्रक्शन का प्रॉब्लम यह सब प्रॉब्लम के ऊपर हम लोग अपना कमांड रख सके उसके साथ साथ आप उसको सुबा शान वीट ग्रास टेबलेट रखमेंड हैं सुबा शान अब एक और चीज ताके उनका लिवर प्रोटेक्ट के अंदर र कि खाना पचे ही ना उसको प्रॉब्लम होगता है उसको ऐसा प्रॉब्लम होगता है उसको आपने उनको फेच पी का गैसो लिवजाइम सिरफ यह रिक्मेंड करना है जो व्यक्ति ग्रस्ट है मैंने आपको बुला लकीर के पकीर नहीं बनना आपने आप इसकी बाडी तीन बार मांग रही है तो तीन बारो के लग रहा है कि अभी कुछ हफ्टों बाद वो दो टायम से होखेए है तो दो टाइम उस ह्थाप से जहां पर आपको दिक्कत आती है तो आपने सलाम मशुरा ले लेना है सुजेशन ले लेना है है अपने अपलाइम से ले लेना है कस्टमर केर से कर लेना है किसी जे कर लेना अब इसके साथ साथ जो में चीज मैं दो आपको और बताऊँगा दो भी क्यों राधर तीन चीज जो बहुत लाजमी है मेरे हिसाब से पहला इसके अंदर आप क्या करेंगे जो वो व्यक्ति जॉंडे से अफेक्ट में आ गया है उस व्यक्ति का वाटर को सही करिएगा उसके पानी को सही करिएगा आपने उसको एफेच पी का एलके लाइन वाटर चार महीने तो हटाना ही नहीं हो तो ठीक हो गया तब भी नहीं हटाना वैसे तो ये लाइफ लॉंग होना चाहिए हर घर के में 200 एमेल का गिलास लिया 5-6-7 तक बूंद डाला उसको पिलाया दिन में चार गिलास 200 एमेल का 5-6-7 बूंद एलकेलें ड्रॉप्स का डाल करके उसको पिला रहा है और लास्ट बट नॉर्द लीस्ट आपने उसको मरिंडा सिट्राफोलिया का अक्स्टेक्ट उसकी कमजोरी दूर करने के लिए हमने स्पिरोलीन इंडियान जेंसिंग अश कि उसकी बॉड़ी को उस वक्त में बचा सके उसकी बॉड़ी को कोप अप कर सके उस विमारी से वह व्यक्ति लड़ सके उसके लिए आपने एफ़ेश पी का ब्लिस कैप्सूल जो मैं आपको बोलता हूँ कि मिनीमम टू मिनीमम नंब्ढे दिन तो बंद नहीं कर यह अपको ठीक हो जाए वो चार अफते में ठीक हो गया पैसे पांच में आपको लगा सही हो गया महिने में सही हो गया दो महिने में चीजे कर दी, वही बोडी है, वही उसका सैल्ज है, वही ब्लड सर्कूलेशन है, वही और्गंस है, वही सब कुछ है, अगर आपने उसको ग्यान दे दिया, आपने ये प्रोड़क्ट उसको दे दिये, इसका base create हो गया तो वो व्यक्तिव के फाज़त में आ गया वो उस बिमारी से बहर आएगा वो सवस्थर दोबारा हासिल करेगा वो नॉर्मल जीवन भी जीएगा वो infection से, viral से, इन चीजों से बचा दिए तो end में last but not the least जितना हमारा ये topic था eyes problem का या jaundice problem का उसके उपर maximum जो मैं content साब को share कर सकता था knowledge के मैंने कर दिये आप हमेशा तीन चीज के उपर काम करिएगा पहला बींगे एक मैं elder आपको team player बता रहा हूँ अपना mind set करिए सबसे पहला सबसे फोर मोस्ट जो जरूरत है और दूसरा आप अपना basics को clear करिए basic जब clear होगा तब तरक्ती होगा basics और तीसरा average के हिसाब से हमने काम करता जाना law average के हिसाब से जितनी भी knowledge है क्योंके अगर meeting बंद भी हो जाए over हो जाए तो no issue के topic जो है वो cover हो चुका है contents cover हो चुका है जितने भी लोग valuable time निकाल करके इस meeting के साथ जुड़े हैं उन सभी का मैं एक बार फिर दिल से मैं धन्यवाद करता हूँ क्योंके कुछ ख्षणाओं में मैं बाणी को grant दे दूँगा और मेरे हिसाब से जितनी भी आप लोगों को knowledge है उस knowledge में हमारी knowledge जहां आपको लगे ठीक है आपने उस चीज का नहीं पता उसको आप अपनी knowledge में add कर लीजिएगा और field के अंदर उसको use करिएगा ताके आप लोगों का maximum life के अंदर आप लोगों को health provide कर पाए बढ़िया से बढ़िया आपका नाम हो company के माध्यम से आपका बहुत जादा धन कमाएं और आपका एक identity जिसको बोलते हैं पूरे इंडिया के अंदर आपका एक बहुत बड़ी अच्वी एक पहचान हमाद तो नेक्स्ट जो भी topic company की और से आएगा उसके साथ नई जानकारी के साथ मैं फिर आप से मिलूगा तब तक के लिए thank you very much हुआ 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 है